दूस्तो बेटल ग्राउंड मोबाईल इंडिया अगर आप डाउंलोड करना चाहते हो आपको डाउंलोड का ओफशन नहीं मिल रहा है इंस्टॉल करने का ओफशन नहीं मिल रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखो guys इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताने वाला तो गईस यहां पर देख सकते हो मेरे पास दो स्मारठफोन हैं दोनों स्मारठफोन में अलग-अलग चीज़ें यहां पर तिखाईते रही है सेम प्लेइस्टोर पर एक मोबाइल पोन में install का option आ रहा है आप खुद देख सकते हो तो अब बात आते हैं दोसों आखिर जिसमें pre-register का option आ रहा है उसे install में कैसे convert करेंगे कैसे उसमें install करेंगे इसमें तो install का रहा है मैं इसके उपर क्लिक करके आपके सामने दोसों देख सकते हो इसे install कर सकता हूँ लेकिन जिसमें नह इस्टेर का option आ रहा है install का option ही नहीं आ रहा है मैं लाके दिखाता हूँ तो simply आपको क्या करना है सबसे पहले आपको home पे जाना है home पे जाने के बाद दोस्टों आपको इससे close करना है close करने के बाद दोस्टों आपको play store के उपर long press करना है अपिलिकेशन info में जाना है यहाँ आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इस्टोरेज का ओप्शन में लेका इस्टोरेज पर जाना है एंड यहाँ पर जो यह कैश डाटा होता है इसे आपको क्लियर कर देना है इसे पूरा का पूरा डिलीट कर देना है ठीक है डिलीट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे home button पे आ जाना है एंड वापिस से play store को open करना है एंड यहाँ पे दोस्तों search करना है battleground mobile India एंड यहाँ पे आपको आ जाना है एंड वापिस से दोस्तों आपको यह जो pre-register का option दिख रहा है यहाँ पे दोस्तों आपको pre-register कर लेना है ठीक है अगर आप pre-register नहीं करोंगे तो यह trick काम नहीं करेगी इस बात का ध्यान रखना तो आपको pre-register कर लेना है उसके बाद आपको home button पे आ जाना है home button पे आने के बाद दोस्तों आपको simply अपने phone का कोई भी एक जो है browser open कर लेना है यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कोई भी एक browser open कर लेते हैं for example के लिए यहाँ पे मैं chrome browser open कर लेता हूँ ओके कहां गया मेरा chrome यहाँ पे आप देख लिए so chrome browser को open कर लेता हूँ यहाँ पे एक new tab में and यहाँ पे दोस्तों आपको same चीज search करना है battleground mobile india यहाँ पे देख लिए same चीज़ आपको लिखे search करना है अब यहाँ पे धेरों सारी website आ जाएंगे तो आपको इनकी official website पे जाना है यहाँ पे आप देख सकते हो यह official website है guys मैं आपको थोड़ा सा pass लाके दिखा दू इसी website के उपर आपको जाना है इसके उपर आपको click करना है यहाँ पे आप देख लिजिए और यहाँ पे ऐसा कुछ interface आएगा और नीचे दोस्तो early access now का option दिखेगा तो आपको इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद दोस्तो आपको simply become a tester यहाँ पे आप देख सकते हो इसके उपर click कीजिए पूरा step आप यहाँ पे ध्यान से देखी अगर यहाँ पे error आता है तो आपको इसी ऐसे refresh करना है continue करना है यह आपको करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे ऐसा कुछ option आजाएगा आप देख सकते हो देन आपको यहाँ पे download download it on google play दिखाई देगा आपको इसके उपर click करना है इसके उपर click करते ही दोस्तों आपको सामने same ऐसा interface आएगा यहाँ पे install का button अब भी भी नहीं आ रहा है तो यह कैसे आएगा मैं आपको बताता हूँ आपको एक बार फिर से अपने play store के उपर long press करना है application info में जाना है और यहाँ पे यह जो storage होता है उसे वापिस से यहाँ पे clear cache कर देना है ठीक है यह आपको एक और आखरी बार करना है और वापिस से आपको chrome browser के उसी page पे आ जाना है थोड़ा सा दोसों आपको यहाँ पे मतलब की ध्यान देना है कि कहाँ पे क्या करना है उसके बाद वापिस से उपर आपको click करना है और यहाँ पे देख सकते हो install का option आ चुका है आपने देखा बड़े ही आसानी से दोसो install का option आ गया पहले इसी में pre-register का option आ रहा था लेकिन जहीं मैंने आपको trick बताई उससे दोसों यहाँ पे install का option आ रहा है इसी trick से दोसों आप सभी smartphone में जिसमें pre-register का option आ रहा है उसमें भी install का option ला सकते हो और इसे install कर सकते हो आपके सामने मैं इसे install करके दिखा दाओ तो यहाँ पे आप देख सकते हो pending है और यहाँ पे आप देख लिजिट डाउनलोडिंग शुरू हो गई है 721 MB का यह जो है गेम है पूरा का पूरा आप यहाँ पे देख सकते हो लाइब दिखा रहा हूँ मैं कोई भी fake वीडियो नहीं बता रहा हूँ आप बड़े आसानी से इंस्टाल कर सकते हो आपको यह छोटी सी इंपोमेशन पसंद आई होगी अगर आपको यह पसंद आई तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक को शियर करना है और हमाई चैनल को सुस्क्राइब कर देना थैंको गाइस बाइब और टेक केर हुआ हुआ है